बिन की शुरुबात करेंगे 25 अक्टूबर 2023 के साथ हर एक न्यूज इंपोर्टेंट है इसलिए वीडियो को अंतिम तक ध्यान से देखेगा करेंट अफेर की PDF स्टैटिक जीके के साथ आप exam engine application से डाउनलोड कर सकते हैं अगर आपने application अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो exam engine application आपको google play store पे मिल जाएगा जब भी आप google play store से application को डाउनलोड करें तो इसे 5 star rating देना ना भूलिए क्योंकि हमारी टीम डेली आपके लिए जो free content लेकर आती है इस static gk और इसमें current affair का जो और तड़का रहता है आसपास की भी news हम बहुत जादा cover करने की कोशिस करते हैं आप कभी भी इस pdf में देखोगे तो यहाँ पर हम आपको tables के format में भी कई बार कोशिस करते हैं पूरे साल का data एक साथ दे दें तो इसके लिए five star rating तो बनती है बाकी आप exam engine application में मेरे courses को भी avail कर सकते हैं वीडियो में सबसे पहले बात करेंगे कल के question की कल मैंने आपसे एक सवाल यह पूछा था कि भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी कौन सी है पहली तो गंगा है यह सबको पता है गंगा की लंबाई कितनी है पच्चिस सो पच्चिस किलो मीटर है गंगा की लंबाई ठीक है अब बात करते हैं सही answer की दरसल यह question मैंने आपसे इसलिए पूछा था कि इस question में गलतियां यह हो जाती है जादा तर कई बार student यमुना लगा देते हैं लेकिन आप में से जादा तर students ने सही answer किया है and the correct answer is गोदावरी गोदावरी दूसरे नंबर की सबसे लंबी नदी है भारत की गोदावरी की लेंथ कितनी है तो 1465 किलोमेटर इसकी लेंथ है गोदावरी origin क्या है इसका मतलब यह कहां से निकलती है तो यह महरास्ट के नासिक के अंदर क्रियम्मकेश्वर से निकलती है बहुत important है ध्यान कियेगा और यह कहां पर जाकर गरती है तो यह बंगाल की खाड डिस्टिक से निकलती है कहां से सिहावा और यह भी इसी तरीके से जाकर बे बेंगोल में गरती है महा नदी के अलावा नर्मदा नदी के अगर हम बात करें तो यह मद्य पदेश रीजन से निकलती है और मद्य पदेश में अमर कंटक की पाड़िया है कहां पर अमर कंटक ज जहां से यमना निकलती है और आगे जाकर यह प्रयाग राज में गंगा से मिल जाती है तो यह गंगा की सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी है यमना लेकिन भारत की दूसरे नंबर की सबसे बड़ी नदी कौन सी है यह है गोदावरी 1465 किलो मेटर यमना की अगर बात करें तो इ एक नए मिसाइल सिस्टम का परिक्षण किया है और इसका नाम है अबाबील क्या नाम है अबाबील लेकिन यह पूरे तरीके से सफल नहीं रहा पाकिस्तान ने इसको लांच तो किया यह सक्सेस्फुली ट्रिगर हो गया लेकिन यह थोड़ी ही दूरी पर जाके क्रैश हो ग है तो पाकिस्तान इसे जल्द से जल्द दुबारा टेस्ट करने की कोशिस करेगा फिलाल अगर बात करें तो इसकी हाइट है साड़े 21 मीटर कितनी साड़े 21 मीटर और इस से पहले साल 2021 में पाकिस्तान ने फते वन मिसाइल को सफलता पूरवक परिक्षण किया था पाकिस्त अन्वर उलहक ताकर क्या नाम है यहां पर मैं लिख देता हूँ अन्वर उलहक ताकर क्योंकि नेवर कंट्रीज के बारे में आपसे कई बार पूस्ता रहता है तो ध्यान रखिएगा यह इस टाइम पर केरेटेकर प्राइम मिनिस्टर है यह पाकस्तान के आठमें केरेटेकर अन्वर उलहक ताकर यह कौन है जिनको Harvard Law School की तरफ से Award for Global Leadership से सम्मानित किया गया है तो यह भारत के लिए अपने आप में एक सम्मानिय बात है क्योंकि हमारे सूप्रीम कोड के Chief Justice of India D.Y. चंदचून को सम्मानित किया गया है Harvard Law School की तरफ से Global Leadership Award से और D.Y. चंदचून कौन से नंबर के CJ हैं तो यह 50th CJ हैं पचासमे CJ हैं शक्तिकांत दास RBI के गवर्नर है विरीष चंद मुर्मू भारत के Comptroller and Auditor General of India है राजीव कुमार भारत के Chief Election Commissioner है NPCI जो भारत सरकार की Company है जो की Digital Transaction के लिए भारत सरकार ने Launch करी थी तो इसका पूरा नाम है NPCI भारत Bill Pay Limited इन्होंने कौन से बैंक के साथ Act Assign किया है अपनी Services प्रदान करने के लिए B2B Category में B2B का मतलब होता है Business to Business जैसे Example के तौर पर मान लीजे कि आपने Medical Store खोला कोई ठीक है आपने कोई दवा खाना खोला है ठीक है तो आप इस Medical Store में जो भी ग्रहक आ रहे हैं आपसे समान लेने तो ग्रहक और आपके बीच में संबंध पता है किसका है B2C का संबंध है आप Business कर रहे हो और वो कौन है Customer तो इसको बोलते है B2C लेकिन अगर देखा जाए कि आपके पास दवाएं कहां से आ रही है तो आप पीछे Wholesale Market से ले रहे हो ना दवाएं तो आप पीछे जिस Distributor से दवा ले रहे हो तो आपके और उसके बीच में B2B का संबंध है ठीक है क्योंकि वो भी business कर रहा है आप भी business कर रहे हो लेकिन आगे जो customer है वो business नहीं कर रहा है वो उपभोगता है वो उस चीज का use करेगा तो उसे बोलते है B2C तो यहां पर कहने का मतलब है कि NPCI अपनी services इस bank के साथ launch करने जा रहा है B2B का एडिगरी में यह bank है Access bank और Access bank की स्थापना 1993 म पर यह है अमिताब चौदरी और ध्यान रखेगा भारत में सबसे पहला कोई payment platform है जिसने अपना application launch किया था तो वो है mygeo अब mygeo के बाद भारत बिल NPCI भी दूसरे ऐसे platform मन जाएंगे इस level के जो कि अपना application launch कर रहे है Access bank के साथ मिलकर NPCI की स्थापना साल 2021 में करी गई थी इसका headquarter है मुंबई दो साल पहले इसकी स्थापना हुई है और इसकी chair person है नुपुर चतुर वेदी कौन है नुपुर चतुर वेदी Yes bank 2004 में स्थापित किया गया है headquarter इसका मुंबई है State bank of India 1955 headquarter इसका भी मुंबई है और ICI ECI bank 1994 में स्थापित किया गया था इसका headquarter है वडूदरा ये कौन सा संस्थान है जिसके द्वारा अभी हाली में लखनाउ कानपुर और आग्रा मेट्रो का जो construction का काम चल रहा है इसको examine किया गया है मतलब इन्होंने जाच करी है लखनाउ कानपुर और आग्रा मेट्रो construction की तो यह है EIB जिसको बोलते है European investment bank European investment bank इसकी जाच इस वज करी जा रही है अब देखिए यहां पर ध्यान दीजेगा लखनाउ मेट्रो की अगर हम बात करें तो लखनाउ मेट्रो जो है इसका जो पूरा एक तरीके से estimate है वो है 914 million euro का ठीक है तो 914 में से European investment bank की तरफ से 450 million euro दिये जा रहे है इसी तरीके से जो कानपुर मेट्रो है यह इसका estimate खुड़ा से जादा है यह 1314 million euro का estimation है इसका और 1314 million में से 650 million European investment bank दे रहा है इसी तरीके से अगर आगरा मेट्रो की बात करें तो इसका जो estimate है यह है 908 million euro का और 908 million euro में से 4500 million यहां पर भी European investment bank दे रहा है बाकी का जितना भी पैसा है वो केंद सरकार और राज्य सरकार मिलकर भेन करेंगे तो फिलाल कहने का मतलब यह है कि European investment bank जो की इन पीनों metro में निवेश कर रहा है इस वज़े से यह यहां पर जाच भी करने आये थे तो अभी इनकी प्रॉपर एक टीम आई थी जिन्होंने इसकी जाच करी है European investment bank जिसकी स्थापना साल 1958 में करी गई थी इस Asian Development Bank जिसकी स्थापना 1906 में करी गई थी इसका headquarter है Manila और AIIB जिसको बोलते है Asian Infrastructure Investment Bank यह बहुत पुराना नहीं है इसकी स्थापना 2016 में करी गई थी इसका headquarter है Beijing और Wish Bank जिसकी स्थापना 1944 में करी गई थी और World Bank का headquarter है Washington DC यह कौन है जो कि IR CTC के Chief Managing Director के रूप में appoint किये गए ह तो अब से IR CTC की command दे दी गई है Sanjay Kumar Jain को Sanjay Kumar Jain जो है यह 1990 बैच के Indian Railway Traffic Service के अधिकारी है और अभी तक IR CTC के अगर बात करें तो करीब देड़ साल से यहाँ पर CMD की post खाली पड़ी हुई थी तो देड़ साल से यहाँ पर additional charge मिला हुआ था सीमा कुमार को किस तो सीमा कुमार को तो अब सीमा कुमार को सक्सीड किया है Sanjay Kumar Jain यह permanent basis पर CMD appoint किये गए है IR CTC Railway का वो संस्तान है जो कि Railway में आपको सारी facilities देते हैं और IR CTC की स्थापना 1999 में करी गई थी इसका headquarter है नहीं दिल्ली अभी हाली में अमरीका में Grand Prix 2023 किस ने जीत लिया है जिसको US Grand Prix के नाम से जाना जाता है हर साल यह होता है US Grand Prix 2023 Max Verspan ने जीत लिया है Max Verspan साल 2023 में सबसे ज़्यादा successful car racer है 2023 में अभी तक 17 car race हुई है formula 1 की जिसमें से 15 title इन्होंने अपने नाम किये हुए है और Max Verspan की अगर बात करें तो इसी के साथ एक बड़ा milestone इन्होंने अचीव कर लिया है इनके career का यह 50 वह Grand Prix title है जो की इन्होंने जीत लिया है Max Verspan कौन से team से खिलते हैं तो आपको ध्यान रखना है यह Red Bull team से खिलते हैं और यह Belgian Dutch है बाकी अगर बात करें सेकेंड नंबर पर कौन रहे तो सेकेंड नंबर पर इस बार रहे Lando Norris Lando Norris McLaren team से खिलते हैं McLaren car company का नाम है ध्यान रखिएगा और जो तीसे नंबर पर इस बार रहे हैं यह रहे हैं Carlos Sens Ferrari team से खिलते हैं तो यह top 3 रहे हैं इस बार US Grand Prix 2023 में World Snow Leopard Day कौन से दिन मनाया जाता है विश्वहिम तेंदुवा दिवस मतलब बरफीला तेंदुवा परफ में पाय जाते हैं यह तेंदुवे तो एशियन रीजन में जितनी भी बरफीले जगे हैं वहाँ पर सबसे जादा Snow Leopard पाय जाते हैं जैसे कि कुछ कंट्रीज का नाम मैं आपको बताता हूँ भारत हो गया पाकिस्तान नेपाल हो गया पूटान हो गया इसमें इसके अलावा रशिया वाला रीजन हो गया ठीक ह हो गया यह सारे वो देश हैं जहां पर सबसे जादाताद में Snow Leopard पाय जाते हैं बरफीली जगहों पर इसके अलावा एक आकड़ा यह भी कहता है कि जितना भी हिमाले वाले रीजन है हिमाले के जो पहाड है तो पूरे अगर हिमाले रीजन में बात करी जाए हिमाले आपको एको सिस्टम के हिसाब से काफी कम है अभी हाली में एक प्रोजेक्ट है जिसका नाम है उद्भव तो प्रोजेक्ट उद्भव को इनाउग्रेट किया गया किसके द्वारा दरसल यह ऐसा प्रोजेक्ट है जिसके अंतरगत सरकार यह चाहती है कि पुराने टाइम में जिन्ट वेज हुआ करते थे जैसे उस टाइम पर लोग युद लड़ते थे जिसके लिए प्रोजेक्ट उद्बो अभी हाली में नई दिल्ली से लौंच किया गया और इसको एटेंड किया इंडिन आर्मी चीफ, इंडिन नेवल चीफ, एंड एरफोर्स चीफ, इसका कि ने बताया हुआ है कि एक राजा के पास कैसी आर्मी होनी चाहिए, उस आर्मी में क्या-क्या होना चाहिए, एक सफल आर्मी क्या कहलाती है, किन टेक्टिक्स थे वो लड़ने के लिए हमेशा कैपबल होने चाहिए, इसी तरीके से कामंदक के द्वारा एक किताब लिखी कामंदक की किताब जिसका नाम है नीतिसार, तो नीतिसार में भी यही टेक्टिक्स बताई गई है, कुछ अलग और तरीके से इंट्रेस्टिंग वे में, तो यहाँ पर इन किताबों की भी बात करी गई, कि हमें क्या करना है, कि इंडियन आर्मी, एरफोर्स और नेवी में पुराने तरीकों को भी अब इंक्लूड करके चलना है, जो कि पुराने टाइम में बहुत सफल हुआ करते थे, भारतिये सेना के द्वारा संप्रीती 11 बाइलेटरल मिलिटरी एक्सराइस कौन से देश के साथ कंड़क्ट करी गई, हमेशा ये चीज आपको ध्यान लिखनी ह कि संप्रीती एक्सराइस हम बांगलादेश के साथ ही कंड़क्ट करते हैं, किसी और देश के साथ नहीं करते हैं, जैसे कि अगर हम बात करें एक एक्सराइस का नाम है, हैंड इन हैंड तो हैंड इन हैंड हमेशा चाइना के साथ ही कंड़क्ट करते हैं, वैसे ही संप्रीती यह हमेशा करते हैं बांग्लादेश के साथ ही इसी तरीके से बांग्लादेश के साथ हमें एक नहवल एक्सक्राइब करते हैं जिसको दोन वोलते हैं उसको प्रीस सब्रोर थौर अश के और चीफ पता है इनका नाम है श inveceạnh सफी उद्दीन एहमत क्या नाम है सफी उद्दीन आपर मैं लिखता हूँ एहमत और बांगलादेश में सेख हसीना की सरकार है इनकी पार्टी का नाम है आवामी लीग इंडोनेशिया में जोको विडोडो की सरकार है रैश्या में व्लादीमीर पुतिन की सरकार है और शेलंका कि प्रधान मंत्री कौन है कि आप मुझे comment box में लिखकर बता सकते हो अभी कुस टाइम पहले ही तरीब 10 मेने पहले ही इनको एपाउंट किया गया था World Health Summit 2013 कौन से देश में आयुजित किया गया विश्व स्वास्त सिकर सम्मेलन 2023 का इस बार ये जर्मनी में आयुजित किया गया और जर्मनी की कैपिटल बर्लिन में इसका आयुजित किया गया तो इसका मेन उद्देश था दुनिया भर में जो देश हैं वो कहीं न कहीं Health Sector में बहतर से बहतर प्रयास करें Artificial Intelligence को जोड़ कर देखें साथ में जो और भी नई तकनीके हैं जैसे कि अब दुनिया में कई सारे ऐसे देश हैं इंक्लूडिंग भारत जो कि अपने remote areas में medicines को पहुँचाने के लिए हर्त प्रयास कर रहे हैं साथ में nutrition का ध्यान रखना है किसी भी देश में malnutrition ना होने पाए यह सारी चीजे इसका मेन उद्देश चता और जर्मनी में Chancellor कौन है यह हैं Olaf Schools जैसे भारत में प्रधान मंत्री होते हैं वैसे जर्मनी में इस पोस्ट को बोलते हैं Chancellor Olaf Schools पिछले साल है और अर्जेंटीना में इस टाइम पे रास्ट पती है Alberto Fernandes क्या नाम है Alberto Fernandes इस्पेन के जो रास्ट पती है इनका नाम है Pedro Sanchez यहाँ पर में लगता हूँ और फ्रांस में रास्ट पती है Emmanuel Macron फ्रांस की कैपिटल है Paris, इस्पेन की कैपिटल Madrid, अर्जेंटीना की Bruno Ayers और जर्मनी की कैपिटल Berlin Mission शक्ती कैफे का उधगाटन उत्तरपदेश के कौन से डिस्टिक में अभी हाली में किया गया तो इसका उधगाटन 22 अक्टूबर को किया उत्तरपदेश के मुख्यमंतरी योगी आदितनात के द्वारा गोणा जिले में और Mission शक्ती कैफे है क्या देखिए देखिए इसका Clean Food उन्हें मिले अच्छा गासा Neat and Clean Food मिले Proper Nutrition उन्हें मिले उनकी डाइट में इसके अलावा ऐसी महिला हैं जो कि Business के चेतर में आना चाती है या Education चेतर में या Art, Agriculture, Health या Police सेक्टर में जाना चाती है इन सब के लिए उन्हें ट्रेनिंग दी जाएगी और जो लोग इस चेतर में उत्करस्ट कारे करेंगे उन महिलाओं को हर साल नव देवी अवार्ड से भी सम्मानित किया जाएगा क्योंकि नवरात्री के उपलक्ष में नवरात्री के दोरान ही Mission चक्ती कैफे का उधगाटन किया गोंडा के अंदर तो इस वज़े से योगी सरकार ने फैसला लिया ह कि ऐसी मैला हैं जो कि इस चेतर में सबसे बहतरीन कारे करेंगी उनको हर साल नव देवी अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा और इस एवेंट में एक वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बन गया वो यह हुआ कि इस एवेंट में आपने आपको पताई होगा नौरात्री में हम लोग कन्या भोज कराते हैं कुछ लोग अस्टिमी में कुछ लोग नौमी में तो यहाँ पर इस उपलक्ष में एक साथ 11,000 लड़कियों को कन्या भोज कराया गया इसकी पिक्चर आप यहाँ पर देख सकते हो और इसी के साथ यह वर्ल्ड रिकॉर्ड बन गया कि एक साथ जो यह कन्या भोज कराया गया आज तक इससे पहले इतना नहीं कराया गया लिम्का भुक उफ रिकॉर्ड में इसको दर्च कर लिया गया है और उत्तर पदेश में गवनना रहे हैं आनंदी बेन पिटेल अब मेरा आज का सवाल आप से आप में से कितने लोग बता सकते हैं अभी हा अक्टूबर से जिग्रफी का मैं क्रैश कोर्स स्टार्ट करना हूँ आप किसी भी एक्जाम के लिए जा रहे है और अगर जिग्रफी आपकी कवर नहीं है तो आप इस बैच के माध्यम से कवर कर सकते हैं 2024 के किसी भी एक्जाम के लिए एक्जाम एंजन एप्लिकेशन में आप मेरा फाउंडेशन बैच अवेल कर सकते हैं जिसमें हिस्ट्री, पॉल्टी, जिग्रफी, साइंस, एकनॉमिक सब कुस कवर है। करणाफ की मैगजीन, कॉम्प्यूटर की मैगजीन हो गई, और इसके वलावा, साइंस की मैगजीन हो गई, क्रैस कोर्स finns, निली पुरस कॉनस्टेबल की क्रैस कोर्स हो गए, ये सारे आपके एक्जाम एंजन में अवले Save है आज की बाद यहीं तक रहेगी डिसकाउंट के लिए वरूंट 10 आपको कोड पता है इस कोड की मदब से 10% का फ्लेट डिसकाउंट आपको प्राप्त हो जाएगा थैंक यू सो मुच है टेक कर बाबा है आपका दिन मंगल मैं हूँ